फागुन मास में या फगुन मास के अंदर जो पुरण मासी आती है उस पे पूरे भारत में और पास में जो पड़ोशी देश है नेपाल और चैत के महिने में यानि सेगले महिने में थाइलेंड के अंदर भी एक उत्सब कहें या एक हुरदंग कहें या होहला कहें या जिसका नाम अभी जो परचलित है होली होली सी या होली उसके वारे में आज हम बात करेंगे और इसकी कहानी बहुत लंबी और बहुत इंट्रेस क्योंकि ये जो हुर्दंग और होहला मसता है इसका जो जिक्र है वो सबसे पहले मिलता है पाली साहित्य के धमपद की गाथा नंबर 26 और 27 में 26 और 27 का मतलब है ए प्रमाद वग अपमाद वग वग का मतलब मैंने पहले बताया है वर्ग और प्रमाद में अगर ए लगा देते हैं तो ए प्रमाद हो जाता है और पाली में इसको बोलते हैं पमाद या अपमाद उस गाथा के अनुसार कुछ भिक्कू जो बुद्ध बिहार के अंदर हैं उनको वहाँ के उपासक कहते हैं जो अच्छे उपासक हैं कि भिक्कू यहाँ साथ दिन तक लोग एक दूसरे पे धूल भैकेंगे यहाँ एक प्रमाद का माहौल रहेगा यहाँ एक एरोटिक यहाँ प्रमाद मस्त वाला जहां लोग बौरा जाते हैं या पागलो जैसी हरकत करते हैं ऐसा माहौल रहेगा तो अते आप लोग बिहार में ही रहें और आपको जो भोजन हैं हम लोग बिहार में ही पहुचा देंगे यह बात जब भगवान को पता चलती है और भगवान के ध्यान में आती है तो भगवान इसके उपर एक गाथा भी कहते हैं जो गाथा नमबर 2.6 या 26 या 27 नमबर की होती है मगर वहाँ पे होली शब्द का जिक्र नहीं है ना होली का का जिक्र है मगर पाली भासा में होला का जिक्र है होला जो होता है आप सब जानते होंगे खास्तरों से जो गाउं के लोगें वो जानते है कि होला का मतलब होता है जो चने की फसल होती है चने की फसल में जो चना होता है हरा चना उसको होला बोलते हैं और हेला शब्द भी आप जानते होंगे हेला अभी तो वेश्ट बंगाल के अंदर कुछ लोगों की काश्ट के नाम से जाना जाता है मगर हेला शब्द पाली के अंदर है हेला का मतलब है ऐ प्रमाद वाली कीड़ा का अपोजिट यानि कि प्रमाद वाली कीड़ा यानि खेल प्रमाद युक्त या मदमस्त युक्त या ऐसा जिसमें इरोटिक या सेक्सुलिक बहुत ज़्यादा क्रियाएं होती है उसको पमाद बोलते हैं और पमाद यूद खेल को यहां हेला बोलते हैं यानि उस खेल का नाम है तो यह आप जो ध्यान अगर देंगे तो इससे भी ज़्यादा एक important बात निकल के आई और सामने आती है आपने अगर रखा सुत बंधन वाला अगर वीडियो देखा हो भगवान बुद्ध के महा परिनिर्मान के बाद जब पहली वार भिक्कों को यह एसास होता है कि धम को बचाने के लिए धम की सभी आयतों में, वर्सिस में, सुत्तों में या धम के सभी नियमों में एक गाठ बांद के उसको माला के रूप में प्रो दिया जाए यानि कि उसको गंठ बना दे जाए, गंठ बना दे जाए और उसके लिए जब वो सत्पर्णी कुफा के आगे के मंडप में पांच सो अरत भिक्कु बैठते हैं तो वो जो सभा वहाँ, जो त्री पीटक यानि पूरी के पूरे साहित्य को बांधती है बनाती है और वहाँ से जो बन्दन श्टार्ट करती है उनका जो रक्षा करती है सुत्तों की, रखा करती है वो साथ महिने में पूरे होते हैं और जो साथ महिना होता है पूरा वो जो फगुण है यानि जो फागुण है उसकी पूर्ण मासी को पूरे होते है फगु जो सब्द है फगु सब्द बना है ब्रतकाल से या भूके रहने से या निहार रहने का समय यानि कि आप अगर फगु का शब्द का मतलब जानेंगे तो फगु का मतलब है कि आपको बृत रखना है भूके रहना है मतलब आपको साधना में जाना है तो खाना कम खाना है यानि साधना का समय है तो फगु से फगुन मना है और इस मास को अब चुकि इसको फागुन बोलते है तो यह फागुन की पूरण मासी है जब यह आता है तो यहाँ यह बात बिल्कुल इस्पश्ट हो गई कि जो रखा सुत्र पहले बंदे थे वो अब पूर्ण हो गए हैं और फगण मास में इसको उत्सब के रूप में मनाया जाता है खास और से बेंगलौर के जो महाबोधी बुद्विहार हैं वहाँ पे इसको धमपद उत्सब के नाम पे फागुनी उत्सब के नाम से या फागुनी मास उत्सब के नाम से इसको मनाया जाता है जो महत्सब के रूप में आता है जो साधू जो सादक हैं जो पासक हैं जो बेंगलौर में रहते हैं वो कई सालों से इसको देख रहे हैं और मना रहे हैं और ऐसा ही दिल्ली के अंदर धूली बोलते हैं धूल को और लेड्डू बोलते हैं धूल के यानि मिट्टी के धले को लेड्डू जो मिट्टी का धला है उसको और जो धूली है वो धूल को और इन दोनों सब्द को अगर मिला दें यानि कि लेड्डू और धूली तो यह बनता है दूलेड्डी दुलेड़ू था पहले, दुलेड़ी हो गया, इसको दुलेड़ी भी बोलते हैं, आज की भासा में, और दुलेड़ी को ही वो किरिया कलाब बोलते हैं, जबकि लोग एक दूसरे के चेहरे को काला करते हैं, मिट्टी लगाते हैं, रंग लगाते हैं, या जो कारेकरम करते हैं उस समय के जिक्र में कहीं गुलाल का या भीर का या किसी भी तरह की किसी चीज का कोई जिक्र नहीं मिलता मगर एक परंपरा जो पूरे भारत में खास तोर से जो नौट इंडिया है उसमें परंपरा चलती है कि अगर आपकी लड़की की शादि या किसी की लड़की की शादी अगर हो गई है तो उसकी पहली होली वो अपने ममी के और पापा के यानि के अपने माएके में या पीहर में बिताती है और उसको वहाँ ले आते हैं यह परंपरा अगर आप ध्यान देंगे तो ये परंपरा इसलिए विक्सित हुई है क्योंकि जब शादी का लगवग एक साल के बीच का समय होता है तो लड़की के चांस जाता होते हैं कि वो मा बनने की सिती में होती है और ये जो प्रमाद वाला जो फेस्टिवल है जैसा कि धंपद में आया है इसमें हो खुलड करने के लिए लोग आएंगे और वहाँ आके वो मिट्टी धूली खेलेंगे नसा पानी करेंगे और वो उसमें प्रमाद में होंगे तो हो सकता है कि वो महिला के साथ में कोई छेड़ छाड़ी करें और वो महिला अपने बच्चे से नुकसान उठा बैठे या कोई नुकसान उसके बच्चे को हो जाए इसलिए वहाँ से उसके मावाप उसको हमेशा भेज देते हैं यह एक परंपरा है जो आज भी लगब भारत के लोग इसको निभाते हैं यह परंपरा इसीर क्यारण से विक्सित हुई है ताकि बच्चा और माँ दोनों सेफ रहें इस परंपरा में आपने ध्यान दिया होगा जैसे मैंने पहले भी बताया था कि भारत के सारे उत्सप जितने भी हैं या जितने भी काईक्रम हैं वो फसलों के उपर हैं अभी चने की फसल यहां आई हुई है तो चने को होला बोलते हैं और जो की फसल भी आने वाली है यानि जो का भी देखते हैं तो जगे जगे आग जलाके इसमें दाने पकाके खाते हैं और देखते हैं कि दानों की स्थितिक क्या है और आजकल तो गेहूं, पहले गेहूं नहीं होता था, आजकल गेहूं की जो बाल हैं, उनको भी जला के भूनते हैं और पानी का भी वर्सिपिंग करते हैं, यानि पानी इसके साथ जाता है पानी की वर्सिपिंग भारत की अपनी वर्सिपिंग है जो बहुत पुरानी वर्सिपिंग है और थाइलेंड के अंदर जो अगला महिना आएगा उसमें पानी की होली वो खेलते हैं खासतर से बुद्ध भ्यारों को साफ करते हैं और भगवान बुद्ध की जितनी भी चैते, स्थूप या प्रतिमा होती है उनको धोते हैं और उसी में वो मस्त होके आपस में एक दूसरे को भी पानी डालते हैं वहाँ का एक फेस्टिबल है पानी का फेस्टिबल महा होता है, रंग का नहीं है तो यह जो होला है, इस होला को, यानि चने का जो हरा दाना है इस होला को, जब जलाते हैं और जलाने के बाद में काईक्रम हुआ तो यह सब का एक रूप लिया और वहाँ सब लोग मिलके दाने वगईरा खाते हैं आप ध्यान देंगे कि जो दिवाली पे जो गौतम धम के नाम से जो बात में गौधन और गौधन से फिर गौतम धन हुआ, गौतम धन से गौधन हुआ और गौधन से फिर गोवर धन हुआ, यानि गोवर का जो बनाते हैं एक पुतला सा, उस पुतले में जो गोवर होती हैं, उस गोवर के वो गोल गोल धम चक बनाते हैं और साथ में एक माला बनाते हैं और उस धम चक को बाद में जलाया जाता है ये परंपराबाद में विक्सित हुई है ये परंपराबाद में इसलिए विक्सित हुई है क्योंकि इसको विक्रित किया गया और इसको खराब किया गया और इस गौतम धम को गोवर धन में बदला और उस गोवर धन को याद दिलाने के लिए लाश तक भी लेके आए जिसको वो जलाते हैं और धम को खतम करने की परंपरा का एक विक्रत रूप यहां दिखाई देता है क्योंकि धम्र चक्र बनी हुई आकरतियों को हुली में फैंकते हैं और जलाते हैं हो सकता है कि उसको याद करने के लिए भी हो मगर जलाना अच्छी बात नहीं होती और इस परंपरा का जो सबसे विक्रत रूप आया वो यह आया कि होला जिस दिन होता है और जो हिला वाला का इक्रम है उसके अगले दिन जो दुलेंडी आती है यानि धूल भरे जो लोग आते हैं यह साथ दिन तक चलता है उसके बाद भी चलता है और इसमें लोग परमाद में मस्त हो जाते हैं परमाद में मस्त होने की वैसे उनके साथ में अनोहोनिया हो जाती है और उस अनोहोनी करने के लिए जो आपका दुस्मन होगा जो आपको खतम करना चाहता होगा वो उस मौकी का फायदा उठाता है और उस प्रमात की अवस्था में चुकि आप में नसा पानी किया हुआ है आप वहाँ महिलाओं को छीड़ने का मन बना रहे हैं आप इरोटिक हुए हैं बलकुल सेटेक्टिव हैं बहुत ज़्यादा सेप्शुली कामुकता में आप लडड़पिट हुए हैं आपके मन मस्टिक्स में कामुकता है कामुकता जिसको भगवान ने मार का सबसे बड़ा सेना का हत्यार बताया है तो उसमें होता क्या है कि आपको कोई हानी पहुचा सकता है आपको मार सकता है आपकी बच्चों के साथ में कोई विकरती कर सकता है कोई जबजस्ती कर सकता है आपके चोरी हो सकती है आपके सरी का नुकसान हो सकता है ये परंपराबाद में चली और इस परंपरा की आड़ में बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ एक कहानी जो चलती है पूरे भारत में जो आपने देखी होगी क्योंकि हिर्णया कसब जो है हिर्णय कसब इसका नाम है हिरई कसप पाली का नाम है और उसे सम्मदित होली का है होली का जो नाम है वो भी पाली का नाम नाम है होली का नाम पाली का इसलिए है क्योंकि जितना भी बाद में आ आता है वो नाम सारे महिलाओं के लगबग होते हैं जैसे होलिका, विसाखा, मिगारमाता, सामा, महामाया, उपलवर्ना, पटाचारा, धमदीना, नंदा, सोना, सकुला, कुंडलकेसा, कच्चाना, ये सारे नाम जितने भी हैं लगबग आ के बाद में आते हैं, जो आज भी लगबग लता, सुनीता, ये सारे नाम अनिता, ये ज चुकि कहानी में ये बताया गया है, कि आग में दो लोग बैठे और जल गए, तो आग तो सब के लिए बरावर धर्म का काम करती है, अगर आग में दो लोग बैठे हैं, या तीन बैठे हैं, या चार बैठे हैं, तो ये छोटी सी बुद्धी की बात है, कि सारे के सारे जल तो आग में कोई भी वस्तु आप डालेंगे आग उसको भसन कर देगी यह आग का ध्रम होता है इसलिए कहानियां कहानियां होती है कहानियों पर आप यकिन करें ना करें मगर यह बात सचाई है कि इस परमाद वाली इस्तिती में आपको नुकसान करने के लिए आज भी कोई आ सकता है अपना मुँ काला करके टोली बना के आपको नुकसान कर सकता है और और भी अगर कोई नुकसान करने ना भी आए तो जो कारेकरम आज की डेट में जो डबलब भूप के आगे आया है इसमें बहुत ज़्यादा सरी को नुकसान होता है, धुआ होता है, पॉलूशन बढ़ता है, इसमें पैसे खराब होते हैं, और इसका कहीं कोई फायदा या उचित्य नहीं है, बगवान बुद्र ने अपनी गाता में बताया था कि जो अच्छे लोग होते हैं, वो पिरमाद म उठाते हैं, पढ़ाई करते हैं, लिखाई करते हैं, अपने सरीर को बचाते हैं, अपनी उर्जा बचाते हैं, मगर जो लोग प्रमाद में जाना चायते हैं, जिनको प्रमाद मदमस करता है, वो लोग इसको बड़ा पसंद करते हैं, और वो जाके वहाँ, जितनी निगटि फैके जाते हैं, कहीं अंगूर फैके जाते हैं, कहीं आटा फैका जाता है, ये लगबग लगबग सब जीगे चलता है, तो ये एक प्रोसेस जो है, प्रोसेस इस प्रोसेस में कहीं अगर अच्छी तरह से आप इस्तमाल करेंगे इसको तो थोड़ा पहुत जॉई मिल सकता है मैंगर भारत जैसे देश में इसका निगेटिव फायदा उठाके लोगों ने इसको विक्रत करके और इसमें अपनी दुस्मनिया निकाली है और लोगों ने ये जो कहानिया चलती हैं ये कहानी तो एक मातर ऐसी हजारो कहानी है जबकि इस क्रिया की लपेट में इस क्रिया की चपेट में हजारो लाखों लोगों का नुफसान इसमें हुआ है और होता रहेगा जब तक ये प्रमाद वाली क्रिया चचलती रहेंगी इसलिए say no to holy या say no to प्रमाद धन्यवाद